उत्राखंड जिला अस्तित्व में आया 9 नवंबर 2000 को और वो भी बहुत बड़े आंदुलन होने के बाद क्योंकि उत्राखंड हमारा पहले उत्तर प्रदेश में शामिल था उत्तर प्रदेश से उसको अलग करने के लिए बहुत लंबा आंदुलन चला और उस आंदुलन के तहट हमारा उत्तराखंड राजजिय अलग राजजिय या प्रिथक राजजिय अस्तित्व में आया तो उत्तराखंड प्रिथक राजजिय बना हमारा 9 नवंबर 2000 को उसके बाद जब उत्राखंड बना पृतक राजी तो उसका नाम था उत्रांचल उत्रांचल नाम उत्राखंड में बदल दिया गया एक जन्वरी 2007 को उससे पहले उत्तर प्रदेश में हमारा उत्राखंड शामिल था और उससे अलग करने के लिए बहुत लंबा आंदोलन चला और उसके बाद हमें हमारा उत्राखंड राजी मिल गया तो यहाँ पे एक कोशन ये भी अराइस करता है कि क्यूं हमें जरूरत पड़ी उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड को अलग करने की उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड को अलग करने की जरूरत इसलिए पड़ी क्यूंकि उत्तराखंड में विकास की परियोजनाय लाई नहीं जा रही थी उत्तर प्रदेश एक सहरी शेत्र था और इसलिए उत्तर प्रदेश सरकार उत्राखंड के resources का दोहन करके उत्तर प्रदेश में सारी की सारी विकास परियोशनाय ला रही थी इसलिए उत्राखंड हमारा जो शेत्र था वो पिछड़ता चला जा रहा था दूसरा reason हम ये भी कह सकते हैं कि उत्रकंड में पलायन जो था चरम सीमा पर था क्योंकि maximum जो उत्रकंड में युवा थे या लोग थे वो सेना में भरती होना चाहते थे लेकिन सारे के सारे लोग सेना में भरती नहीं हो सकते थे तो जो लोग सेना में भरती नहीं होते थे वो पलायन करके बाहर नौकरी की तलाश में चले जाते थे और वहां से अपने परीजनों को पैसा भेजते थे Money Ordering के तहट और उस पैसे के तहट वहां के लोगों की या उनके परीजनों की अर्थविवस्ता चलती थी इसी लिए हमारे उत्राखंड में मनी ओडरी प्रकार की अर्थवेवस्ता हुआ करती थी और पलाइन इतना जादा बढ़ गया कि सारे के सारे लोग उत्राखंड छोड़ के नौकरी की तलाश में बाहर जाने लगे जिस वज़ा से उत्राखंड को प्रिथग राज्य बनाना जरूरी हो गया क्योंकि प्रिथग राज्य बनाने से सरकार का सारा ध्यान उत्राखंड पे रहता और उत्तर प्रदेश अपना अलग कार्यभार संभालता थर्ड ली हम यहाँ पर यह कह सकते हैं कि कोई भी डॉक्टर टीचर या कोई भी वेक्ती पहाडों पे अपनी नौकरी नहीं तलाश सकता था पहाडों पे अपना नहीं जाना चाता था नौकरी के लिए ब्रश्टाचार इतना बढ़ गया था कि पहाडों से पेड पहाडों का जो भी हमारा रिसोर्सेस होती थी वो सब की सब यूज करके सरकार ले जाती थी और एक तरह से पहाडों में या परवतिय शेत्रों में बहुत जादा दोहन हो चुका था लास्ट रीजन मैं ये कहना चाहूंगी कि उत्राखंट को अलग करने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि वहाँ पे ना अच्छी सुविधा थी ना सिख्षा थी ना अच्छे बहतर अस्पताल थे कुछ भी सुविधा नहीं थी इसलिए उत्राखंट को अलग किया गया क्यो उत्राखंट जब प्रितक राज्य बन गया उसके बाद हमारे उत्राखंट में कुल तेरा जिले थे और वह तेरा जिले कब और कैसे बने वह हम जानेंगे तो उत्राखंट में कुल जिले हैं हमारे तेरा कुल जिले तेरा और यह कब और कैसे बने इसके बारे मैं विस्तार स बढ़ेंगे और सबसे पहले 1815 की बात आती है 1815 अंग्रेजों ने जो हमारा पूरा उत्राखंड छेत्र तर उस पर कपजा कर लिया अचारा सब्धरा में जो ने कपजा किया तो केवल एक तीरी रियासत जो थी वहां अंग्रेजों ने कब्जा नहीं किया तेरी रियासत को छोड़ कर अंग्रेजों ने पूरे उत्राकंड शेत्र पर अपना कब्जा कर लिया उसके बाद 1840 की बाद आती है 1840 में हमारा पौड़ी गड़वाल जिला बना 1854 की बाद आती है 1854 में हमारे उत्राकंड में गड़ना हुई जिसमें हमारा क्या बना कुमाउ मंडल बना और इस कुमाउ मंडल का मुख्याल है नैनिताल बनाया गया उसके बाद 1891 की घटना आती है 1891 में हमारे दो जिले बने अलमोडा और नैनिताल तो कोशन यहां से पूशता है कि 1891 तक या 1947 तक हमारे उत्राकंड की क्या इस्तिती थी या हमारे उत्राकंड में 1947 या आजादी तक कुल कितने जिले थे तो यहां पर आंसर होगा तीन जिले पहला है पॉड़ी दूसरा है अलमोडा और तीसरा है नैनिताल इसको हम पैन से याद रख सकते हैं तो 1947 तक उत्राकंड में तीन जिले थे पैन, पॉड़ी, अलमोडा और नैनिताल उसके बाद हम देखेंगे 1960 1960 1960 में हमारे उत्राकंड में तीन जिले बने जिने हम कप से याद कर सकते हैं पॉड़ी, उत्तरकाशी, पित्था और अगड़ 1960 में हमारे उत्राकंड में तीन जिले बन गए, उसके बाद 1988 की बाद आती है, 1988 में हमारा हरीद्वार बना हरीद्वार बना, लेकिन ये हरीद्वार हमारे उत्राकंड में शामिल नहीं था, ये उत्तर प्रदेश के साहरनपुर मंडल में उस वक्त शामिल था इसे उत्राकंड पित्थक राज्य बनने के बाद हमारे गड़वाल मंडल में शामिल किया गया फिर 1969 पे आते हैं 1969 में हमारा गड़वाल मंडल बना गड़वाल मंडल बना और इस गड़वाल मंडल का मुख्या ले पोड़ी बनाया गया तो यहां 1815 से 1988 तक की हमने उत्राखंड में जिले बनने की सिती देख ली उसके बाद हम देखेंगे 1995 में हमारा उधं सिंग नगर जिला बना उधं सिंग नगर बना 1995 के बाद हम देखेंगे 1997 की सिती 1997 में हमारे तीन जिले बने जिले हम R, B, C Red Blood Cell करके याद कर सकते हैं R से है हमारा रुद्र प्रयाग B से है हमारा बागेश्वर और C से है हमारा चमपावत 1997 के बाद हम देखेंगे सन 2000 में हमारा रुद्वार जो उत्तर प्रदेश के सहरनपुर मंडल में शामिल था उसे गडवाल मंडल में शामिल कर दिया गया और वो भी हमारे उत्रकंड का एक जिला बन गया 9 नुवंबर 2000 को हमारा उत्रकंड राजिय अस्तित्व में आया राजिय बना तो इस तरह से जिलों की सीरीज बताई और इसमें कोशन ये पूचा जाता है कि ये जिला कब बना या ये पर्टिकुलर जिला कब बनाया गया उसके बाद हम देखेंगे टीरी की टीरी जो था वो एक तरह से रियासत था रियासत रियासत का मतलब यहाँ पर होता है एक ऐसी जगह जहाँ पर राजाओ का कबजा होता है उसे बोलते हैं रियासत तो टीरी जो था रियासत था और अंग्रेज जब हमारे संपूर शेतर पर कबजा करते हैं उत्राखण में तो वो टीरी को छोड़ देते हैं क्यूंकि यहाँ पर राजाओ का कबजा चल रहा था तो अथारा सो पंड्रा में तीरी बना और क्यूंकि यहाँ पर राजाओ का कबजा था तो तो 1949 में यहां से राजाओ का कबजा समाप्त कर दिया गया और इसको भारत में विलीन कर दिया गया तो 1949 में हमारा टीरी क्या बन गया उतराखंड का एक जिला बन गया यहां पे दो अलग अलग कोशन होंगे टीरी कब बना 1815 में बना क्योंकि यहां पर राजाओं का कबजा था इसलिए इसको रियासत बोला गया जिला नहीं बोला गया और इसको जिला कब बनाया गया 1949 में इसको जिला बना दिया गया तेरी रियासत के प्रतम राजा थे प्रतम राजा सुदर्शन चाह थे और अंतिम राजा मानवेंद्र शाह थे इस तरह से हमारे उत्राखंड में तेरा जिले बने और हमारा उत्राखंड एक प्रिथक राज्य बन गया और 2007 को हमारा उत्रांचल से नाम उत्राखंड पड़ गया इससे आगे के लेक्चर में हम ये देखेंगे कि किस तरह से उत्राखंड को उत्तर प्रदेश से अलग करने के लिए लोगों ने कई कटिनायों का सामना करा और इसको प्रिथक राज्य बनाने के लिए लोगों ने कितनी कुर्बानिया करी कितना संगर्ष दिया इससे आगे के लेक्चर में हम इसको continue करेंगे तब तक के लिए thank you